मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों कि दुबारा मई वाला सिनारियो आ गया है जब लोगों को सिखाना बढ़ेगा कि क्रैश से कैसे पैसे बनाते हैं कैसे पॉजिटिविटी ढूनते हैं नेगेटिविटी में और कैसे करेक्शन्स पे आपको स्नाइपिंग करनी है आज मैं के आपको बताएंगे कि कैसे पैनिक होने से बच सकते हैं तो दोस्तों आप मेरा नाम अलुड़ी जानते ही हैं अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कियो तो कीजिए आईनो बहुत सारे लोगों को बहुत फायदा हो रहा है at least पेशें सीक रहे हैं पोर्टोल बोला था कि अगर Bitcoin 42,000 डॉलर पे जाता है तो मैं छोटी-छोटी quantity खरीदूँगा ये crash थोड़ा सा पहले उन्होंने tweet किया था हम लोग discuss कर रहे थे हमने अपनी हम strategy बना रहे थी कि अगर crash बड़े-बड़े आते तो हम क्या करेंगे हाला कि ये थोड़ा joke है बड़ मैं घुमी का बाढ़ने के लिए आपको बताता हूँ 42,000 पे हम छोटा खरीदेंगे 36,000 तक अगर price गया तो हम बहुत जादा खरीदेंगे 31,000 पे हम big खरीदेंगे 26,000 पे भी खरीदेंगे और finally 19,499 अगर गया तो only fans basically US की website है जहां पे आप चंदा एक अठा करते हैं तो हम लोगों से चंदा मांग के भी खरीदेंगे क्योंकि हम इतना strongly believe करते हैं खरीए joke था, joke से start करना चाता था हमें ताकि आप लोग थोड़ा सा light लगे और bitcoin definitely pump up करेगा दुबारा से एक लाग डॉलर पर जाएगा हमें पूरा विश्वास है पर फिलाग क्या चल रहा है technicalities में वो भी देखते हैं जरा कल bitcoin ने हमारे 42,000 डॉलर की line को तोड़ने की कोशिश कीती बड़ अगर आप देखें वो एक लंबी विक बनाई बट अगें 4-hourly closure उससे उपर नहीं हो पाया हमने दुबारा से jump लिया फटावट से और हमारी जो very strong bottom line support है वो इतने बड़े FUD के बावजुद इतने बड़ी news के बावजुद भी respected रही intact रही हलाकि अगर उस पूरी candle का size आप देखें तो करीब-करीब 7%, 8% के करीब कास पस गया था but it's okay important is that that support line was respected and ultimately that support is still a support on 4-hourly we don't talk about Wix because Wix बनती है लोगों को liquidate करने के लिए जो लोग शाने बनके अभी भी long ले रहे हैं 4x, 10x, 20x पे उनके लिए है but overall हम 17% गिरे हैं क्योंकि मेरा बहुत strongly मानना है कि अगर bitcoin को अपने एक लाग स्थर पे जाना है तो ऐसे 3-4 बवंडर दुबारा जरूर आएंगे तो ये मेरे ख्याल से पहला है शाए दूसरा है क्योंकि हम 7 सेतंबर को अलड़ी देख चुके हैं और ये बवंडर हमने इसलिए 2 दिनों में देखा गरीब 48 घंटों में देखा बहुत जरूरी है ये सब बवंडर बनने बहुत जरूरी है तो ऐसे 1,00,000 डॉलर पे जाने से पहले आपको दो बवंडर और देख़री को मिलेंगे कि मैं पुराने experience से कह रहा हूँ मैं आपको बता चुक हूँ ये मेरी तीसरी बुल साइकल है और आप इतने बड़े-बड़े दिखेजों के साथ काम करना उनकी टीम के साथ रोज 3-3 घंटे जूम कॉल पे बिताना बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स की insider stories देखना Wales की movements को देखना on-chain data को देखना मुझे मैं इससे ज़्यादा विश्वात से नहीं कह सकता हूँ कि bitcoin जो है इस समय जो लोग जितनी भी खरीददारी करेंगे जो लोग sniping करेंगे उनको कहीं ज़्यादा profit होगा बाकी लोगों से जो इस समय buy sell buy sell खेल रहे हैं आपको इस चैनल का मूल मंत्र पता है मूल मंत्र हमें buy sell buy sell नहीं करना है कई लोगों ने appreciate किया comment करके कि वही बात कि जब market गिरेगा तो हम खरीदने के लिए ready नहीं होगे आप लोगों से सबसे अपने आपसे पूची 40,100 डॉलर पे जब bitcoin गया था execute हो गया बट मैं 40,100 तो मैंने भी नहीं सोचा था तो इस तरह से आपको sniping technique यूज करनी है अगर moving averages की बात करें तो अभी भी हम day level पे 50 moving average से उपर है 100 और 200 की नीचे है जो की कोई बात नहीं एकड़म से एक बड़ी वाली market में Luxealgo को नहीं देख रहे हैं नहीं आपको recommend करेंगे कि आप देखो क्योंकि volatility जब इतनी है market एक uni direction नहीं हो पा रही है तो one day पे अभी तक भी Luxealgo ने buy नहीं दिया है यह सारी हम 4 hourly की बात कर रहे हैं तो इसलिए फिलाहल 4 hourly पे हम Luxealgo को ignore करेंगे और wait करते रहेंगे कि one day time frame पर Luxealgo कब आये देता है उसका मतलब है कि हम momentum जो है दुबारा से shift हो गया है तब तक हमें थोड़ा सा सतर करेंगा है we are not out of the woods yet अभी भी इसकी guarantee नहीं कि हमने बयाले सेजार test कर लिया तो हम दुबारा बयारे सेजार test नहीं करेंगे एक लंबी week नहीं आएगी जो आपको liquidate करते वो सारे youtubers अब मूँ छुपा रहे है अगर आप देखें अगर वो सब गालियां खा रहे है जिन लोगों ने 2-4 दिन पहले दुबारा से लोगों को उकसाना शुरू कर दिया था कि long low वो सब 10-10% के जो profit के screenshot डाल के आज उन में से कोई भी 90% हो यह liquidation के screenshot नहीं डाल रहा है हमें fundamentals को ध्यान में रखना है हम evergrande को इंडिया में I think हम पहले channel थे जिसने evergrande के बारे में बात किया था एक अफ़े पहले और evergrande तब तक भी अगर आप पूरे एक साल का chart देखो अलड़ी 80% गिर चुका है और लोग आज evergrande के बारे में बात कर रहे हैं कल कर रहे थे evergrande तो अब थोड़ा सा settle हो चुका है चाइना में 18 billion dollar की money print हो चुकी है Chinese government internal news है कि इसको bailout कर रही है इसको bankruptcy से बचा रही है तो यह तो positivity है आप US stock market को देख लीजिए US stock market अपने 4285 के support level तक गई थी मैं आपको पहले भी काफी time पहले बोला था कि 2200 dollar का level जो है वो support का है बड़ उसके उपर अच्छा का सा jump लिया है उसने almost 4 four hourly candles green में close करी है अच्छा का सा pump है almost 78% का उसने return लिया है और अच्छे अच्छी बात मैं आपको बाद बता हूँ दोस्तों मैं आपको एक नया चार्ट दिखाता हूँ आज बहुत ही मज़ेदार वो है stock market के crash के साथ stock market के crash के साथ gold का क्या लेना देना है historically जब भी stock market में crash आए है gold के price को आप observe कीजिए यह gold का chart है हमेशा gold का chart crash वाले दिन exponentially grow करता है यहाँ पर सिर्फ gold एक परसंट बढ़ा है आपको खुद से मैं suggest करूँगा अब gold spot search कीजिए 1700 डॉलर की करीब का भी price है आप compare कीजिए पुराने stock market crashes के time पे gold का क्या होता है लोग ज़्यादातर safer assets की तरफ जाते है आज तक historically पिछले 100 साल में gold को सबसे safe asset माना गया था पर पहली बार मेरे जब से मैं देख रहा हूँ ऐसा हुआ है कि stock market के बड़े crash के दौरान gold का price pump नहीं हुआ है in fact पिछले 12 गंटे में फिर से गिरना शुरू हुआ है और बहुत आइन से गिर रहा है gold का अगर आप देखें तो मैं जहां तक observe कर रहा हूँ ये 2000 डॉलर से भी उपर से नीचे गिरता हुआ रहा है पिछले 3-4 महिने में ये क्या दर्शाता है ये मुझे ये दर्शाता है कि लोग gold को safe heaven नहीं मान रहे है gold जो करीब-करीब 14-15 trillion dollar की market है इस बार bitcoin के crash relatively कम है और जितनी भी आप cycles देखें stock market के crash के साथ bitcoin का crash जादा बड़ा आता है मेरा मानना है जैसे यसे नए customers एड हो रहे है नए-ने wallets एड हो रहे है bitcoin के crashes छोटे होते जा रहे हैं दोस्तों जितना बड़ा फड़ था मैंना आपका audio message में बताया था इतने बड़े फड़ तीन सो बिलियन डॉलर की collapse of a company के बाद gold को बहुत pump होना चाहिए था और bitcoin को बहुत बड़ा crash होना चाहिए था और दोनों ही नहीं हुए gold हलका सा pump हुआ और bitcoin ने भी बहुत maturity से दर्शाया कि नहीं मैं अपने basics बाटल रहूँगा ethereum ने बहुत confidence दिखाया कि नहीं मैं 3000 डॉलर से नीचे नहीं जाऊँगा obviously bears धकेलने की कोशिश करते हैं बड़ी बड़ी wick बनाते हैं but 42,000 डॉलर of bitcoin और 3000 डॉलर of ethereum is well respected तो यह हमारे लिए क्या दिखाता है कि दोस्तों अगर आप अभी invested हैं तो long term में crypto market में और जादा discipline और sophistication आएगी तो थोड़ा सा show off करते हैं मैंने आपको बताया था दोस्तों rainy coin के बारे में rainy coin को बड़ी investment मिली है rare stone capital ने rainy coin में invest किया और आप जानते हैं जब solana में या algorand में VC investment आई थी उसके बाद उन coins का price अगले एक दो महिने तक कैसा जाता है और इस channel पे हम आपको rainy coin के बारे में करीब 4-5 हफते पहले बता चुके है और rainy coin का price 0.00 something dollar था और almost जिन लोगों ने invest किया है कहने पर चाहे मैंने जिसे 5000 लगाया था मैं आपको हमेशा कहता हूँ छोटी investment में risk लें उनके अलड़ी 12-14X हो चुके हैं क्योंकि fundamentally बहुत strong है card game में इसके उपर हमने dedicated videos करी है NFTs के बारे में अच्छा concept है अच्छी lower market cap है किवल 30 million dollar की market cap है अच्छी management है और अब जब VC funding मिल चुकी है तो मुझे बहुत गर्व है इस बात पर कि मैंने इसमें 5000 रुपे लगाए अलड़ी 65,000 हो चुके हैं तो यह बहुत मेरे लिए गर्व की बात है कि मेरी एक छोटी investment इस shaky market के दौरान मैं at least एक अच्छा coin ढून पाया था हलाकि मैंने यह नहीं मैं कोँगा मेरी हर investment अच्छी जाती है मैंने इस तरह के छोटे छोटे तीन चार और coins में लगाए जिसे मैं आपको share करता रहता हूँ किसी में 2x है किसी में 1.5x है एक में minus 30% भी है बट इस तरह से अगर हम 11,000, 5,000 की अपने capacity के साथ से invest करें कि हमारी वीडियो नहीं देखी है तो चैनल में जाके नीचे देख लीचे बहुत अच्छे-ची इमने वीडियो पोस्ट की है मैं आपको screen पे दिखा देता हूँ यह जो 2-3 वीडियो हैं NFT, top NFT project और यह सब यह आप check कर सकते हैं Rainy coin के बारे में और comment करके बता सकते हैं कि आपको इस तरह के अगर और altcoin gems के बारे में पता करना है तो वो भी आप बता सकते हैं मैं आपसे दोस्तों सिर्फ एक simple सा सवाल आज पूछने साथ हूँ giveaway question और इस बार हम सिर्फ एक winner चूज करेंगे और उसको 6000 रुपे यानि की करीब 75 डॉलर का इनाम देंगे तो उस एक winner के लिए आज का सवाल है आपको उस company का नाम बताना है जो bankrupt हो रही है चाइना में सिर्फ उसका नाम लिखना है वो मैं आपसे ये भी बताऊंगा कि मैं क्यों पूछ रहा हूँ प्राइस स्टॉक मार्केट नीचे जा रहा है अगर आपके वास apple stocks है या अगर आपके वास कोई भी app है अगर आप खुद ट्रैक करना चाहिए अलर्ट लगाना चाहिए तो आप खुद लगा सकते हैं ट्रेडिंग यूप आप अलर्ट लगा सकते हैं तो आपको याद रहे कि यूज कीजिए और crashes से पैसा बनाइए sell करके नहीं buy करके ओके दोस्तों प्लीज किसी का ख्याल रखिए I know आज आप loss में हैं आपको इतना profit नहीं है तो आज शायद आप किसी का फायदा नहीं कर पाएं बट जब आपको profit हो किसी का फायदा करो किसी security guard को खाना किलाओ किस इने बाद दोस्तों जाए हिंद